श्रीमद्भूम्रेमेडिस में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे उग्काई जो मितली होती है नौसिया जिसे कहते हैं कि मुसक्तो को बताँंगा उसके लक्षन के बारे में उसका कार ABOUT है एक नॉनलंबार उपचार और धडिकर मतली के बारे मीज्वार खकाई उने इत्वां उल्टी होने का एहसास मात्र हैं. कुछ लोगों ö bread मिकली आती है. मिशेश कर यात्रा के समय कुछ लोगों कई की समस्या होती है. इसे motion sickness भी कहते हैं. यह गाड़ीसे यात्रा के दौरान, यह नौवसे यात्रा के दौरान. नौ से यात्रा के दोवान को सी सिपनेस कहते हैं इन सब जबवों पर ये विसेश रूप जाती है अभी उपकाई आने के जो लक्षन है वो मैं आपको बताता हूं आपके दिल की जो धड़कन है वो बढ़ जाती है पसीन आने लगता है आपको ऐसा एहसा होगा कि जैसे आपक गरवणी होई है इसके बाद हम आपको बताता है कि इसके कारण उपकाई के कारण क्या है यात्रा के दौरान मितली आना बहुत समानतीба दोड़त है लेकिन कई वजो फी से अगर यह लागातार आए तो ये एक समस्य बन जाती है मितली जिन कारण से उलती होना आपको बता जाता हूं एंटीबाइटिक दवाईयों के कारण अकसर पीट में गढ़बड़ी होती है जो मितली उल्टी का कारण बने जाता है फिर कुछ लोगों को यात्रा के दौरान मितली उल्टी का नपर गुरता है इसके लिए इसकी दवाएं आदे गिंटे पुर्व लेकर ही चले एक दवाएं आप उसको ले भी सकते हैं फिर भी आपने केमिस्ट से या फिर उससे पूछ लीजिए वह अपने डॉक्टर से फिर बधशनी से होती है अमलता शराब याद यादिक पीने से होती है उसका गर्वाहस्ता में पहले इक्तिमाही में मितली या उल्टी के समस्या होती है यह अपने आप रुक जाती है मितली या उल्टी के समस्या गर्वधारन के समय शरीर में हर्मोनिय बद्दाओं के कारण होता है शरीर में विटैमिन B6 कमी से की गर्ववती महिलों को उल्ट सुनिता होती है फूड इंटॉलरेंस जहां पर करेंगे तोहां पर उल्ट होने के फुल संभावना रहती है फिर माईग्रेंस में सिर के भीतर किसी परकार के दवाव से सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूट्स पर वालत होता है जिसके करण मितली और उल्टी के समस्या उत्पन होती है पिताशे फिर पारण गौक्त के अमगोत करते हैं पितासे और पाच्चे घरन्ती में स्टार होने पर पेट के ओपरी वह में दर्द होता है और मितली और उल्टी होने ile का रहका है कभी कभी एकसेडेंट या गंदी बधावन के कारण मितली आ जाती है पिर तनाव भै और बेचेन के कारण शरीर की क्रिया में असनुतुलन पैदा हो जाता है जो बेंट में गरबडी का कारण बन जाता है जिसके फरसूप मितली उल्टी दस्त कब्स इस तरह की समस्या होना शुरू हो जाता है अभी मितली आने के जो समानी उप्चार है वो मैं आपको बता देता हूं यात्रा गद्रम मितली से बचने का सबसे तरीका सबसे अच्छा तरीका यह है कि आप थोड़ा थोड़ा खानक है और इसके लावाँ पर यह कुछ चीज़ें बता दे रहा हूं जो काई की समस्याज़ आपको समा मतलब ठीक कर सकता है गर्ववती महिलाओं को जिन महेंक वाले चीजों से मित्ली हो रही है उनको नखाए पिर थोड़े थोड़े मात्रा में खाए दो मेल के बीच में ठंडा पे और जल पिये उल्टी करने का प्रयास करें उल्टी करने पर आराम मिलेगा आप जहा डाला कपड़ा पेने जरूर से ज्यादा पानी नहीं पीना चीए अगर इस्तिती गंबीर है तो आपको तुरंट डॉक्टर के पास जाना चीए कभी बीमारी में किसी भी तरह की लापरवाही नहीं बढ़ती चीए अब यहां आपको बताते हैं इसके जो घरी लूपचार है घरी लूपचार इसके मैं आपको साथा आठ बता जेता हूं जो आपको हमेशा उल्टी के वक्त में काम आएगा मितली या जीम चलाना इस परिशानी को मोशन सिकनर्स कहते हैं और पेट के फ्रू या फिर आपके दोरा खाये का खाने के इंसक्शन से होता है कि कभी कोबर मतली किसी गंभीर विमारिया से हार्ट अटेक कैंसर या कीमो थेरपी नेने के दौवान भी हो सकती है आए हम आपको ऐसे घरेड़ उपचार बताते हैं जो मतली या फिर जीम चलाने की परिशानी से आपको रहते हैं इसमें सबसे पहले है अद्रक अद्रक जी मतलाने या उल्टी में रहत देने के लिए सर्वोत तो मौस्ती है इसके उपचार के लिए अद्रक की चाय या अद्रक को यूँ ही चवाना मी लाबदायक होता है हलांकि गर्वावस्ता के दौरान अद्रक इस्तमाल करने के मनाई होती है साथ ही दो साल से कम उमर के बच्चे को भी अद्रक नहीं दिने चाहिजी फ्रेंड निम्बू निम्बू बीजी मजलाने की समस्या से राहत देता है निम्बू में विटामेंट सी उच्छ मात्रा नोगता है जो की पेट के लिए बहुत फायदे मनत है उपचार के लिए एक गिलास पाणी में एक निम्बू नी चोड़कर बीजिए साथ ही निम्बू को सुमने से भी वह काफिर फायदा होता है फिर पुदीना पुदीना में एंटी बैक्टेरियल गुर्म होते हैं साथ ही यह इविलिटी को भी बढ़ाता है मतली चीन मचलने के समस्य से राहत के लिए पुदेनी की पत्या चुपाई jewel इसके लावा पुदेनी की चाय बनाकर पीना यया कैंडी खाना विला अप्रद होता है फिर दूद और बैट है मतली से राहत के लिए दूद बैट खाना भी लाप्रद होता है उपचार के लिए ब्रेड पर बिना नबक वाला मक्षन लगाई है एक ग्लास बिलम दूद में इस ब्रेड को तोड़कर डालिए और फिर धीरे-धीरे कहिए लेकिन पेट में फ्रूम या ग्यास हो तो दूद नहीं ले यह नुपसान करता है फिर है शहर शहर कई विमारियों के उच्छ दवाय है शहर में भी एंटी-पैक्रियर गुन होता है और शहर भी एम्यूर्टी बनाने का कारे करता है उपचार के लिए एक ग्लास पानी में सेव का सिरका मिलाकर उसमें थोड़ा शहर डलकर पीने से जी मजलाने की समस्या से इस मार्णु को हलका गुर्णबना ही पीना चीक है फिरे जीरा एक ग्लास च्छास या दही में जीरा को बूंगर दा जूजे इस मश्यार को पी लें इससे जी मिचलने की समस्या ठीक हो जाती है पिरे बेकिंग सोडा गरम पानी में टेड़े चमद बेकिंग-सोडा डालकर पीने से मतली हैं बहुत राहत मिलती है पर गर्ववती महिलाओं को यह उपचार नहीं करना चीओ प्रे ओनियन एक ओनियन का जूस निकाल कर उसमें एक चमच अध्रप को कद्दू कस करके मिलाई है प्याज में एंटिबैक्टेरियल गुन होते हैं जिसके कारण यह पेट के लिए बहुत फायदे मनते हैं इसमें मतली को ठीक करने के प्राकरतिक गुन होते हैं और आकनी दस्वां हैं की तॉलिय को एकदाव ठंडे पानी या बरफ के पानी में कुछ घंटों के लिए रखेए इसके बाद इस तॉलिय को प्रभाईद वैक्टि के गर्दन पर लबिटे हैं यदि वैक्टि लेटा हो तो गर्दन के पीछे रख दें और यदि बैठा हो तो गर्दन के सामने झाल झाल